स्वागत है दोस्तों। हम लोग देखेंगे आज गोलीय दर्पण और उससे बनने वाले प्रतिबिंब। तो जैसा कि देख रहे हैं आप, यहाँ पे एक बॉल दिखाया गया है। तो गोलीय दर्पण मतलब गोल दर्पण, इस बॉल की तरह। और बॉल का जो एक देखो, एक हिस्सा काट के अलग कर दिया गया है। तो इसी काटे हुए हिस्से को हम लोग अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण कहते हैं, उसके परावर्तक सतह के आधार पर। यदि परावर्तक सतह, जैसे कि मान लो कोई ये वाला काटा हुआ हिस्सा है गोलीय दर्पण का, यदि इसका अंदर वाला हिस्सा पॉलिश किया गया है तो इसका परावर्तक सतह कौन सा होगा? ये बाहरी हिस्सा होगा। तो इस बाहरी हिस्से में यदि परावर्तक सतह हो तो इसको हम लोग बोलेंगे उत्तल दर्पण, ठीक है। और यदि ये गोलीय दर्पण का कोई हिस्सा है और इसके बाहर वाला भाग क्या है, पॉलिश है, और अंदर वाला चमकदार सतह है, तो इसको हम लोग बोलेंगे अवतल दर्पण। एक बात और बता देता हूँ, अवतल को बोलते हैं अभिसारी। अवतल को क्या बोलते हैं? अभिसारी। उत्तल को क्या बोलते हैं? अपसारी। उत्तल का दूसरा नाम है अपसारी, ये प्रकाश को फैलाता है। और अवतल दर्पण का नाम है अभिसारी, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे पहले हम लोग देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हो अवतल दर्पण, ये वाला क्या है? अवतल दर्पण। इसका बाहरी जो हिस्सा है, जो नीला कलर, ये वाला जो बाहरी हिस्सा है, नीला कलर बाहर पोता गया है और अंदर परावर्तक सतह है। और ये देखिए उत्तल दर्पण, जिसमें अंदर वाला सतह पॉलिश किया गया है और बाहरी सतह इसका जो है परावर्तक सतह है। तो इस तरह से होता है, अंदर वाला जब पॉलिश किया रहे, बाहर जो है चमकदार सतह रहे वो उत्तल दर्पण, और जब अंदर वाला सतह चमकदार सतह हो तो अवतल दर्पण। इन दोनों दर्पण में देखिए एक जो है मुख्य अक्ष एक रेखा खींचा गया है, दोनों दर्पण में होता है ये मुख्य अक्ष, देख सकते हैं यहाँ भी है, यहाँ भी है। और इसके बीच वाला जो बिंदु है पी बिंदु, यहाँ भी पी बिंदु, इसको हम ध्रुव मानते हैं दर्पण का, चाहे वो अवतल दर्पण हो चाहे उत्तल दर्पण, और इस ध्रुव को पी से दर्शाते हैं। अब वक्रता केंद्र, हम लोग पढ़ रहे हैं गोलीय दर्पण। अब इसको काट के बनाया गया है, इस तरह से काट के जो है या तो हम उत्तल दर्पण बना सकते हैं एक साइड को, या फिर अवतल दर्पण बना सकते हैं पॉलिश करके। कोई कांच है, गोलीय दर्पण है, है ना, उस गोलीय दर्पण को काटा गया है। तो ये जो उसका केंद्र है, मान लो ये इसका मुख्य अक्ष है, तो इसके केंद्र जो बिंदु है इसी को हम लोग वक्रता केंद्र कहते हैं और सी से दर्शाते हैं। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, सी, यहाँ भी है वक्रता केंद्र सी। तो ये वाला गोलीय दर्पण इस तरह से आकृति बनाएगा, जिसका जो काटा हुआ हिस्सा है उसी तरह से इधर का इस तरह से गोलीय दर्पण बनेगा। तो उसके केंद्र को हम वक्रता केंद्र बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे हम जो है काटा हुआ हिस्सा को पढ़ रहे हैं, इसलिए हम इस मुख्य अक्ष में इस बिंदु को प्राप्त करते हैं, केंद्र बिंदु, जिसको वक्रता केंद्र सी से दर्शाते हैं। उसी तरह से उत्तल दर्पण में इस साइड होगा। तो अभी तक आपको पता चला कि ये मुख्य अक्ष है और ध्रुव पी और वक्रता केंद्र सी। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अवतल दर्पण द्वारा जो है किस प्रकार से प्रतिबिंब बनता है। अब ये एक अवतल दर्पण है जिसका बाहरी सतह जो है पॉलिश किया गया है, अंदर सतह चमकदार है। तो सबको पता है ये वाला जो रेखा है ये मुख्य अक्ष है, है ना, और ये वाला जो वक्रता केंद्र सी है। उसके बाद देखो मुख्य अक्ष के समानांतर ये प्रकाश किरण आ रही है, ठीक है, मुख्य अक्ष जैसे गया है वैसे ये भी आ रही है। तो जब इस दर्पण से टकराएगा तो प्रकाश किधर लौटेगा, इस दिशा में लौट जाएगा। और इस जिस बिंदु से लौटेगा, मुख्य अक्ष में जिस बिंदु से लौटेगा उसको हम बोलते हैं फोकस बिंदु, ठीक है, इतना याद रखना है। तो जब भी प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समानांतर आएगी तो परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरती है, गुजर रही है, यहाँ मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है और ये फोकस से होकर गुजर रही है। इतना याद हो गया। उसके बाद दूसरा नियम क्या है, दूसरा नियम कह रहा है कि दर्पण के फोकस से गुजरने वाली प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर गुजरती है। देखो पहले प्रकाश किरण इस मुख्य अक्ष के समानांतर आया और ये फोकस से होकर गुजरा, लेकिन अभी क्या हो रहा है, फोकस से प्रकाश किरण जा रहा है और जब फोकस से प्रकाश किरण इस तरह से जाएगा तो ये मुख्य अक्ष के समानांतर लौट जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यदि प्रकाश किरण को इस मुख्य अक्ष के समानांतर गुजारें तो फोकस से होकर गुजरेगा, यदि हम फोकस से होकर गुजारें तो मुख्य अक्ष के समानांतर वो वापस चला जाएगा। तो ये दो नियम समझ आ गया। अगला नियम देखते हैं। दर्पण के वक्रता केंद्र से गुजरने वाली प्रकाश की किरण दर्पण से परावर्तन के पश्चात उसी मार्ग में लौट जाती है। देखो ये सी बिंदु सबको पता है वक्रता केंद्र है। अगर यहाँ से प्रकाश केंद्र ऐसी प्रकाश किरण गुजरे तो वो उसी दिशा में वापस लौट जाएगी, कहीं भी इधर उधर नहीं जाएगी। अगर इधर से प्रकाश किरण ऐसे टकराएगा तो ये भी इसी दिशा में वापस लौट जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना है कि प्रकाश केंद्र से यदि कोई रेखा गुजरती है प्रकाश किरण की तो जो है उसी दिशा में उसी बिंदु से होकर वापस लौट जाती है। आगे देखते हैं।
तो हम लोग अभी तीन नियम पढ़े, वो था केवल अवतल दर्पण के लिए, हम अवतल दर्पण पढ़ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे एक अवतल दर्पण रखा गया है, ठीक है, और इस टेबल के ऊपर में एक जो है यहाँ पे एक डिब्बा रखा गया है प्रतिबिंब बनने के लिए, और इसमें ऊपर में हम मोमबत्ती रखे हुए हैं, देख सकते हो। यहाँ पे दर्पण है, तो इस दर्पण से टकरा रहा है, यहाँ से प्रकाश आ रहा है, टकरा रहा है, और इस मोमबत्ती का प्रतिबिंब कहाँ हमको दिखाई दे रहा है, यहाँ से रिफ्लेक्ट होके इधर आ रहा है, है ना, और मोमबत्ती देखो उल्टा दिखाई दे रहा है। तो ये याद, ये चित्र हमको यही बता रहा है कि जो अवतल दर्पण है, कौन सा दर्पण, अवतल दर्पण, इससे हमेशा प्रतिबिंब कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। ये आपको याद रखना है, प्रतिबिंब बनेगा हमेशा उल्टा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए स्थिति कैसा है, ये भी अवतल दर्पण है। देखो ये है वक्रता केंद्र, ये है फोकस बिंदु, ये वाला। अब वक्रता केंद्र से दूर रखा गया है वस्तु को। मान लो कोई वस्तु है ए बी, मतलब मोमबत्ती को नाम दिया गया है ए बी, ठीक है, केवल ए बी या ए बोल सकते हैं। तो ये वक्रता केंद्र से दूर है, वक्रता केंद्र से दूर है, और इससे जो है प्रकाश किरण इस तरह से गुजर रहा है मुख्य अक्ष के समानांतर, और वो टकरा के फोकस बिंदु से होकर इधर लौट रहा है, और एक किरण जो है यहाँ से फोकस बिंदु से होकर गुजर रहा है, और ये मुख्य अक्ष के समानांतर आ जाती है, सबको पता है। अब देखो यहाँ पे मिला, ये प्रतिबिंब हमको मिला यहाँ, तो मैं तो बताया हूँ अभी कि उल्टा बनता है, यहाँ भी उल्टा बना है, और कैसा बना है, वस्तु से छोटा। तो ये प्रतिबिंब आपको यही बता रहा है ये चित्र कि जब वस्तु वक्रता केंद्र से दूर हो, मुख्य अक्ष में वक्रता केंद्र के दूर हो, तो उस वस्तु का चित्र कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। ये तो रट ही लो, जब अवतल दर्पण है तो उल्टा ही बनेगा, और कैसा बनेगा, छोटा बनेगा। जब वस्तु कहाँ हो, इस वक्रता केंद्र से दूर हो, सी बिंदु से दूर हो तब, ठीक है। पहला स्थिति हम लोग देखें कि सी बिंदु से जब दूर रखा गया है। अब दूसरा स्थिति क्या है देखते हैं। दूसरा प्रतिबिंब देखिए, इसमें कहाँ पे रखा गया है, वक्रता केंद्र पर रखा गया है। ये सी बिंदु है, गलती से यहाँ पे ओ रखा गया है, तो ये है वक्रता केंद्र, क्या है ये? वक्रता केंद्र है। तो जब वक्रता केंद्र पे वस्तु रखा गया है, ये सी बिंदु पे रखा गया है, तो वस्तु एक तो मुख्य अक्ष के समानांतर गुजार रहे हैं प्रकाश किरण, तो वो फोकस से होकर गुजरा, और फोकस से होकर इधर से गुजार रहे हैं तो ये मुख्य अक्ष के समानांतर चला गया। तो इस तरह से हमको जो वक्रता केंद्र पे यदि वस्तु रखे हैं तो उसका प्रतिबिंब ठीक उसके नीचे वक्रता केंद्र पर ही बन रहा है और वस्तु से उल्टा बन रहा है और बराबर साइज का बन रहा है, बराबर साइज का बन रहा है और उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, और वक्रता केंद्र पर ही बन रहा है। तीन चीज़ें पूछा जाता है एग्जाम में कि यदि वस्तु को हम वक्रता केंद्र पर रखे हैं अवतल दर्पण में तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है। ऑप्शन में आपको दे देगा चार ऑप्शन, फोकस पर, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में, या वक्रता केंद्र से दूर। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है और आएगा ही। आगे देखते हैं अगला चित्र क्या दिया गया है। इस चित्र में देखो वस्तु कहाँ है, यह है वक्रता केंद्र और यह है फोकस, दोनों के बीच में है। तो आपको क्वेश्चन में देगा कि वस्तु वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो इसमें भी प्रकाश किरणें गुजार दिया, ये समानांतर गया और फोकस से होकर वापस आया, और फोकस से होकर गया, ये समानांतर मुख्य अक्ष के चला गया। उसके बाद क्या हुआ, प्रतिबिंब हमको वक्रता केंद्र से दूर में मिल रहा है, देख सकते हैं। तो इसके पहले हम लोग देखे थे, देखिए इधर, जब वस्तु वक्रता केंद्र से दूर में था, है ना, वक्रता केंद्र से दूर में था यहाँ, तो प्रतिबिंब कहाँ बना, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में बन रहा है, ठीक है। जब वस्तु कहाँ था, वक्रता केंद्र से दूर था, तो वक्रता केंद्र सी और फोकस के बीच में बन रहा है। अब वस्तु यहाँ है, वस्तु कहाँ है अभी देखते हैं, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में, देखिए जस्ट उल्टा, पहले वक्रता केंद्र के दूर में था तो उसका प्रतिबिंब यहाँ बन रहा था, वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में, लेकिन अभी वस्तु जो है वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में है ये, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, जस्ट यहाँ पे उल्टा, मतलब इसके विपरीत उल्टा तो बन ही रहा है, वक्रता केंद्र से दूर बन रहा है। वक्रता केंद्र के दूर में है तो वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में, और वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में है वस्तु तो वक्रता केंद्र से दूर। मतलब यदि वस्तु को यहाँ रख रहे हैं तो यहाँ बन रहा है उसका प्रतिबिंब, यहाँ रख रहे हैं तो यहाँ बन रहा है, यही याद रखना है। और ये कैसा बन रहा है, उस टाइम क्या बना था, वस्तु बड़ा था और यहाँ पे छोटा बन रहा था, लेकिन अभी वस्तु छोटा है प्रतिबिंब बड़ा है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे अगर पूछा जाए तो हमको क्या पता चला यहाँ कि वस्तु से बड़ा बनेगा ठीक है, उल्टा तो बनेगा ही, ये अवतल दर्पण के लिए कॉमन है। और कैसा बन रहा है? वक्रता केंद्र से दूर, है ना, वक्रता केंद्र सी से दूर बन रहा है। ये हो गया तीन स्थिति हम लोग देखे। अगला स्थिति क्या है देखते हैं। अब देखो ये अलग है, उन तीनों से ये अलग है। कैसे अलग है देखते हैं। वस्तु कहाँ रखा गया है? फोकस बिंदु पर नहीं, फोकस बिंदु और जो पी ध्रुव है उनके बीच में रखा गया है। फोकस बिंदु और पी के बीच, यानी दर्पण के एकदम नज़दीक रखा गया है। तो इससे एक प्रकाश किरण ऐसी समानांतर गुजारे, ये लौट आया। ठीक है, अब फोकस बिंदु से और एक किरण जो यहाँ से गुजार रहे हैं, फोकस बिंदु से ना होके वक्रता केंद्र से, और वक्रता केंद्र में ही वापस लौट आता है। तो इस तरह से दो इसमें जो है किरणें गुजारी गई। अब इसका प्रतिबिंब देखो, इधर जो है ये रेखाएँ मिल रही हैं क्या? नहीं मिल रही हैं। हमको जो है ये अनंत में मिलेगा ऐसा प्रतीत हो रहा है। ठीक है, तो इसका उत्तर अनंत ही आएगा, अनंत में बनेगा। ठीक है, लेकिन हमको ध्यान देना है, इसका प्रतिबिंब हम प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं इस दिशा में, हम इसको आभास कर रहे हैं। देखो इधर इन रेखाओं को पीछे जो है मिलाया गया है, पीछे मिलाया गया है तो एक जो है सीधा प्रतिबिंब मिला है यहाँ। तीनों ऑप्शन से, तीन जो स्थिति पढ़े उससे ये अलग ही है। यहाँ पे प्रतिबिंब हमको सीधा मिलेगा। तो ये याद रखना है कि यदि फोकस और ध्रुव के बीच में है वस्तु, अवतल दर्पण में वस्तु यदि फोकस और ध्रुव के बीच में है तो उसका प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनेगा और वस्तु से बड़ा बन रहा है, बड़ा बनेगा, और कहाँ पर बनेगा? अनंत पर। ये आपको याद रखना है। ठीक है, देखो इसी को कॉलम में दिखाया गया है। पहला है यहाँ वस्तु की स्थिति सी से परे यानी सी से दूर में है, तो प्रतिबिंब की स्थिति कैसा था? प्रतिबिंब की स्थिति सी और एफ के बीच में बन रहा था, ध्यान दीजिए। प्रतिबिंब की प्रकृति कैसे थी? वास्तविक था, है ना। प्रतिबिंब का आकार कैसा था? छोटा बना था।
सी पर है वही कोई वस्तु तो उसका प्रतिबिंब सी पर ही बना, वास्तविक बना, उल्टा बना, है ना। वास्तविक और उल्टा इसमें भी बन रहा था और वस्तु के बराबर बना था। सी पर है तो कोई टेंशन नहीं है, वहीं पर बनेगा, उसके नीचे बनेगा और उल्टा बनेगा। सी और एफ के बीच ले आए वस्तु को, जस्ट इसका उल्टा यहाँ सी और एफ के बीच में बना था, अब सी और एफ के बीच में है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, सी से दूर बनेगा। तो यहाँ सी से दूर लिख सकते हैं। और कैसा बनेगा, वास्तविक बनेगा ये भी और उल्टा बनेगा ये भी, वस्तु से बड़ा बनेगा। यहाँ छोटा बन रहा था, यहाँ बड़ा बनेगा। एफ और पी के बीच में है तो दर्पण के पीछे बनता है, अभी हम लोग देखें पर्दे पर उसको प्राप्त नहीं कर सकते हैं, अतः दर्पण में ही देखें। ये आभासी बन रहा है, हमको पता है, पीछे जब रेखा को मिलाए थे तब हमको मिला था, और वस्तु से बड़ा बन रहा है। तो ये स्थिति जो है कंपटीशन एग्जाम में पूछता है। आगे हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, सॉरी इसी में आपको मैं बता देता हूँ। एक हम लोग देखें अभी अवतल दर्पण के बारे में, अब देखते हैं उत्तल दर्पण में। उत्तल दर्पण का बहुत ही आसान है, देखते हैं। उत्तल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब, देखिए यहाँ लिखा है उत्तल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब सदैव आभासी। कैसा बनेगा, सदैव आभासी, हमेशा सीधा और आकार में वस्तु से छोटा बनता है हमेशा। तो ये एक लाइन आप रट लीजिए, जैसे यहाँ बना के दिखाया गया है, कोई वस्तु है, अब ये रिफ्लेक्ट होगा तो इधर तो नहीं आता है, इधर जाता है, क्योंकि ये इस तरह से उत्तल है, इधर अंदर वाला भाग पॉलिश है, बाहरी वाला भाग चमकदार है, तो इसमें इस तरह से टकराएगा तो हमेशा इधर रिफ्लेक्ट होगा प्रकाश किरण, और यहाँ से गुजरेगा तो यहाँ से ही रिफ्लेक्ट होगा। अब इसको हम लोग इन दोनों रेखाओं को मिलाएंगे तो आगे तो मिलेंगे ही नहीं, इसलिए हमको आभासी प्राप्त होता है और दर्पण के इस पार प्राप्त होता है। इधर देखिए, इधर मिलाया गया है इन रेखाओं को तो प्राप्त हुआ है यहाँ। इस तरह से हमेशा उत्तल दर्पण में आभासी बनता है, हमेशा सीधा बनता है इस तरह से, और आकार में हमेशा छोटा बनेगा। तो ये तीन चीज़ रट लीजिए, उत्तल दर्पण में बनेगा तो आभासी, सीधा और छोटा, आभासी, सीधा और छोटा, ठीक। और लेंस से भी प्रतिबिंब बनना पूछा जाता है, तो अगले वीडियो में मैं उसके बारे में भी बताऊंगा। धन्यवाद।